कश्मीरी माइगरेंट इंप्लोईस की बात के चाहे तो उनको 130 दिन हो गया धन्ना प्रदर्शन करेंगी कि क्या कुछ यह कहना है देखें हम 130 दिन से लगातार दर्ना प्रदर्शन कर रहे हैं जो गाटी के हालात है वह सामान्य नहीं आज पर्टिकुलर्ली कश्मेरी पंडित्स के लिए जो मुलाजम है वहां पर जॉब कर रहे हैं क्योंकि 12 में से और उससे पहले 21 ओक्टोबर से जो हत्याएं ऑफिसे में जाके हो रही है जो इनसानेयत को शर्म सार कर रही है उसकी वज़े से इसी इन घट्नाओं की वज़े से हमारे दिल और दिमाग में अतना डर का मोखर बैठ गया है कि आज की डेट में हम वहां की तरफ जहाना नहीं चाहते हैं ना हमारे क cruelty तरफ जा looking लेकिन इसी दोरान हमारे पास डीडियों से ओडर आ रहे है कि किरपिया करके यहां पर आ जाईए वरना आपकी सेलरी रोग दी जाईगी और आदों की सेलरी रोग भी दी गई है आदों को यह बोला गया है कि आप अनाथराइज एपसेंट है अगर आप पोजिशन अपनी जस्टिफाइब नहीं करते हो तो फेस्ट दा कॉंसिक्वेंस एक तरफ से उसको थ्रेट परसेप्शन से जो मिलिटेंट परसेप्शन दूसरी तरफ उसे पैन थ्रेट परसेप्शन हमें रिलोकेट किया जाए यह एटाच एंड डेप्डूट एंड डेपलॉइ किया जाए रिलीफ कमिशनर्स ओफिस में यह जम्मू के कैंप ऑफिस में यह अधर संभागों में मैं बताना चाहूंगा लोग इसमें समझते हैं कि इतनी पोस्ट हैं यहां नहीं है लेकिन हमा इसका सॉलीशन हम बता सकते हैं लेकिन डायलोग प्रोसेस खोली है अधर वाइज यह ओडर जो निकल रहे हैं इट में कॉस्ट सेंजिटीव इशू है और कहीने कि सरकार जो इसको टालमटोल कर रही है तो क्या क्याना सब्सक्राइब देखिए बहुत बड़ी आईरनी है च पर जान भी जहान भी तो आज की डिट में तो यह दोनों हमारे लिए है जान है तो जहन है इसलिए हम यहाँ पे हैं जान भी जान भी यहां नहीं हो सकते हैं कोई भी कहीं भी ड्यूटीज कर सकता है अगर मुझे वहां थ्रेट का महौ लग रहे हैं इस नोट मी हमारे पाइब सोला से उपर कंजेंट फॉर्म से हमारे सारे एंप्लोई आज स्ट्राइक पे बैठे हुए हैं इसी वज़े से कि हमें यहां एक सो तीज द करें इस डिमांड को और अगर काम कर रहे तो प्लीज हमें बताइए आप कुछ काम कर रहे इस पर क्यूंकि अभी आज की डेट में हमें ऐसा लग रहा है कि दियार प्लींगे डेफियर अवर डिमांड उन्होंने अभी तक ना हमें कुछ बताया है ना हमें किसी जरीय से अब यह बहुत सीरियस मुद्धाय में चाहता हूं आपके तो क्यों क्यों नहीं हो रहा क्या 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 था इसके मुताबिक अगर वह हमें अपने स्टेज पर बुलाती है तो एक डायलोग प्रोसेस समझ आता है हम भी उनकी सुने कि क्या प्रॉब्लम्स कहां पर रही है तो लेकिन उसके बाद 120 दिन गुजर गए हैं आज तक डायलोग ना इनिशेट हुए हमने काफी टाइम अपने स्टेज से यह रिक्वेस्ट की थी कि कि क्रिप्या डायलोग को इनिशेट कीजिए अधरवाइस देखे आज की दिन में जो दरने पर बैठे हुए है सारे स्ट्रा टीक है नेशनलिस्ट फोर्सेस को ऐसे में बेचते हैं जहां पर उसकी जान का खत्रा है तो मुझे लगता है इसको भी एक नेशनल इंटरस माना जाना चाहिए जहां पर पॉल्सी बनती है एक जानवर को बचाने के लिए टाइगर्स बचाओ पांगोल्स बचायो क्या आप कश्मीरी पंडित्स को नहीं बचा सकते हैं मुझे लगता है मैटर ऑफ प्रस्टीज नहीं होना चाहिए एड प्रेजेंट जो वहां के हालात है हमें पूरा बरोसा है आप इस पे कि जल्दी से जल्दी घाटी के हालात सामाने हो जाएंगे लेकिन जिस दिन सामाने होंगे आप यह बोल दीजे हमारे लिए गाटी के हालात सामाने होंगे हम पहले होंगे जो वहां जाएंगे लेकिन तब तक ये लिए तो ऐसे जबरस्ती मत बीजिए अदरवाइस वी लूज और लाइफ और आज के आपके जरिये से आज बता रहे हैं मैं चाहता हूं बगवान से दिए दुबारा ऐसे दिन ना देखना पड़े दुबारा ऐसी कश्मिरी पंडित कवचा या ना दे लेकिन जम्मू के लोग rivalry समर्तन रहता है उन्होंने हमेशा हमें accept किया है तो मैं आपके इस माध्यम से उनका हमेशा शुकरियादा करना चाहूंगा कि वो उन्होंने हमेशा welcoming किया हमारी problems को समझाएं security को लेके बात करूंगे security को लेके सकार तो कहती है कि आपको security दी जाएगी आप जाएए तो सही वहाँ कि देखें आप कुछ मुद्दे समझे हैं हम चार हम 5000 मुलाजिम हैं एक एंपलोई जब अपने school में पढ़ाने जाएगा इंडिज्वली इसको security नहीं महिया करा सकते हैं इसके solutions हैं जो हम टेबल पर बात कर सकते हैं लेकिन क्योंकि अगर आपको सिरिनगर में लाके कि आपको सेफ कर दिया गया मैं यह नहीं मान तो क्योंकि अगर अपनी दुकान पर मारा गया उसकी बाद में बात करो इदगा में जब दीपक और we are suffering है इस community ने पहले भी बहुत सफर किया इसको at ease आज रखा जाए तीन डिकेट से एक्जाइल में थी आज जो हमारी government है जिनको हमारी community leadership ने mandate दिया है इनकी prime responsibility बनती है इनको at ease रखा जाए राधर दन keeping them in a turmoil conditions साफ तोर पर आप सुन चुके और वहीं पर में फिर्ट से कहना चाहूंगी एक सो तीस दीन हो चुके हैं और लगातार मांग इनकी इतनी ही है कि हमें रिलोकेट किया जाए लेकिन कहीं न कहीं मांगे जो है कहा जाए अंसुनी की जा दी है क्योंकि बहुत ही sensitive issue है यह मोरे जिस तरीके से आप बात करें पहले तो पहले भी कई कि लोगों की जान जो है किश्मीर में जा चुक है और उसी डर की वजह से अब इंप्लोई जो है वहाँ पर जाना नहीं चाहती है और लगातार मांग इनकी इतनी ही है कि हमें रिलोकेट किया चाहिए कमेंट सक्षे पर अपनी राय जो है वो ज़रूर रखेगा देखते दि के साथ कामरे परसन गोपाल